वहीं मध्यप्रदेश सरकार जल्द ही लव जिहाद पर कानून बनाने वाली है। राज्य के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्र ने कहा कि जल्द ही हम विधानसभा में लव जिहाद के खिलाफ कानून लाएंगे। ये गैर जमानती अपराध होगा और दोषियों को 5 साल तक की सजा का प्रावधान होगा। आगामी विधानसभा सत्र में शिवराज सरकार लव जिहाद को लेकर धर्म स्वातंत्र्य विधेयक पेश करेगी और इसके कानून बन जाने के बाद गैर जमानती धाराओं में केस दर्ज कर 5 साल तक की कठोर सजा दी जाएगी। वहीं नरोत्तम मिश्र के मुताबिक लव जिहाद में सहयोग करने वालों को भी मुख्य आरोपी की तरह ही सजा दी जाएगी और शादी के लिए धर्मांतरण कराने वालों को भी सजा देने का प्रावधान इस कानून में रहेगा। हालांकि स्वेच्छा से धर्म परिवर्तन कर शादी के लिए संबंधित शख्स को 1 महीने पहले कलेक्टर कार्यालय में आवेदन देना होगा। साथ ही गृहमंत्री ने बताया कि जोर जबरदस्ती या फिर बलपूर्वक की गई शादी, धोखे से पहचान छिपाकर की गई शादी को इस कानून के बाद रद्द माना जाएगा।
ये हमारा धर्म स्वातंत्र, मध्य प्रदेश धर्म स्वातंत्र विधेयक अब 2020 की हम तैयारी कर रहे हैं विधानसभा में लाने की, और इसमें हम तय कर रहे हैं कि जो प्रलोभन और बहकावा, फ्रॉड, बलपूर्वक शादी और धर्मांतरण कराने पर 5 साल का कठोर कारावास इस अधिनियम में हम रख रहे हैं। हम इस अधिनियम में अभी यह भी प्रस्तावित कर रहे हैं, ये परमार्जित होगा, विधानसभा में जाएगा, कि यह अपराध संज्ञेय, कॉग्निजेबल तथा गैर जमानती इसे घोषित करें। इसी तरह से प्रलोभन, बलपूर्वक, फ्रॉड तथा बहकावे में धर्मांतरण के लिए की गए विवाह को नल एंड वॉइड घोषित किए जाने।
तो इसी खबर पर ज्यादा बातचीत के लिए वरिष्ठ पत्रकार शिवानुराग पटेरिया हमारे साथ जुड़ रहे हैं। बहुत बहुत स्वागत है शिवानुराग जी NewsIndia में।
धन्यवाद।
जी शिवानुराग जी, जिस तरीके से लव जिहाद के मामले हाल ही के दिनों में ज्यादा देखने को मिले और लगातार ऐसे मामलों में बढ़ते भी ये जा रहे थे और इसी के खिलाफ अब यूपी सरकार ने भी कानून लाने का प्रस्ताव रखा है और अब मध्य प्रदेश सरकार भी इसके लिए कानून लाने की यहाँ पर तैयारी कर रही है। क्या कुछ लगता है, कानून जब ला दिया जाएगा तो क्या ऐसे मामलों में कमी देखने को मिलेगी?
देखिए, कानून लाना एक बहुत अलग बात है, कानून को सख्ती से लागू करवा लेना दूसरी बात है। इस देश में तमाम कानून है, सैकड़ों हजारों लाखों कानून है, लेकिन उनमें से अधिकांश का पालन नहीं होता है।
हम्म हम्म
अगर राज्य सरकार धर्म स्वतंत्रता अधिनियम के तहत ये कानून बनाने जा रही है और अगर इस कानून को बनाया जाता है और फिर उसको सख्ती से उसे लागू कराया जाता है, तभी उसका असर दिखाई देगा।
जी।
अन्यथा लोग कहते हैं तू डाल डाल मैं पात पात, तमाम तरह के लोग हथकंडे अख्तियार करते रहते हैं और उससे बचने के रास्ते तलाशते रहते हैं। दरअसल कानून लाए जाने के बाद में राजनीतिक और प्रशासनिक इच्छा शक्ति बहुत महत्वपूर्ण है।
हम्म और जिस तरीके से आपने बताया कि कानून को लागू तो यहाँ पर कर दिया जाएगा, लेकिन उसकी पालना कराना कहीं ना कहीं सरकार के लिए भी चुनौती रहेगा। जिस प्रकार से हम तमाम कानूनों को और भी देखते हैं और भी ऐसे जी।
सही है, अगर पालन करवाया जाता है तभी उसका असर आपको दिखाई देगा, अन्यथा कोई असर नहीं होगा।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद शिव अनुराग पटेरिया NewsIndia के साथ बातचीत करने के लिए।